بلبل کا بچہ کھاتا تھا کھچڑی, पीता था पानी, गाता था गाने मेरे सरहाने। एक दिन अकेला बैठा हुआ था, मैंने उड़ाया वापस ना आया, बुलबुल का बच्चा। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इधर एक बुलबुल का बच्चा था, मेरे फूल खा रहा था, बल्कि दो बुलबुल के बच्चे थे, बल्कि उनके अम्मी Abbu भी थे। तो मैंने कहा चलें जी मैं वीडियो बना लेती हूँ। जो ही मैंने कैमरा निकाला और थोड़ा सा हिलने की कोशिश की तो वो तो उड़ के भाग गए। <laughs> मैंने नहीं उड़ाया लेकिन वो खुद ही उड़ गए। तो हमने कहा चलें जी अब हमने वीडियो बनाने के लिए पकड़ ही लिया है तो हम आज की कुछ बातें कर लेते हैं आप लोगों के साथ, है ना, क्योंकि बस बीमारियों की ही बातें आजकल चल रही हैं और बीमारियों की बातें मैं कुछ थोड़ी सी सुनाने लगी हूँ। लेकिन पहले मैं आपको ये अंडे दिखा दूँ जो कि मैंने अभी माली से मंगवाए हैं। हज़ार रुपया मैंने उसको दिया था और कहता है कि ये ढाई दर्जन है गालिबन। और एक मैंने ये छोटी सी एल्फ़ी मंगाई थी किसी चीज़ को जोड़ने के लिए जो कि शायद तीस रुपए की है, कोई पचास साठ रुपए मुझे दे रहा था वापस, या शायद सत्तर थे। मैंने कहा ये रख लो तुम। तो ये जनाब इतने के अंडे आए हैं, तो ये अंडों की क्या कीमत है और आपके यहाँ अंडे कैसे मिल रहे हैं? अब अंडे के बग़ैर तो ज़िंदगी जो है ना वो बेकार बेकार सी लगती है, बिल्कुल ही कोई रौनक नहीं होती। अब ये अलग डिबेट है कि अंडा फ़ायदे का है कि अंडा नुकसान का है। कोई कहता है अंडे से कोई नुकसान नहीं होता, कोई कहता है कि अंडा जो है रोज़ नहीं खाना चाहिए, कोई कहते हैं दो अंडे खा लें, रोटियां ना खाएं तो चावल ना खाएं। तो आप क्या कहते हैं और आपकी <laughs> जो है ना क्या आपके ख़यालात हैं, ये ज़रूर मुझे बताएं आप, ठीक है ना, आपकी नॉलेज क्या कहती है। तो बस मैं यहाँ बैठी हुई हूँ और अकेली बैठी हुई हूँ यहाँ पर। कहानी ये है कि आज Abbu जो हैं तो गए हुए हैं अस्पताल, उनको खांसी आ रही थी कुछ दिनों से, तो घर पे पहले ट्रीटमेंट की, लेकिन फिर बेहतर मैंने ये उनको कहा कि बेहतर है कि इनको एडमिट कर लिया जाए क्योंकि घर पे उस तरह ट्रीटमेंट नहीं हो सकती, रिस्की होता है, फिर बुज़ुर्ग हैं। तो बस दुआ कीजिए अल्लाह ताला उनको सेहत तंदुरुस्ती दे। अब उनको एंटीबायोटिक शुरू की थी पहले ओरली है, लेकिन अब उनको इंजेक्शन के ज़रिए जो है ना दिया जा रहा है क्योंकि वो ज़्यादा जल्द असर करते हैं। तो बस आजकल हर जगह बीमारियां हैं। बहन की परसों उनकी मेहंदी है और साथ में निकाह है और वो भी बीमार थी कल, उससे पहले भाई वगैरह बीमार रहे, मेरा भी दरमियान में सब कुछ मसले मसाइल चलते रहे, है ना। तो बस ये ज़िंदगी है और ज़िंदगी ने रवां दवां रहना है। अलबत्ता बुलबुल के बच्चे मेरे यहाँ से गायब हो गए हैं, मैंने आपको दिखाना था। चिड़िया चिड़िया तो कोई ना कोई हैं। और बस यहाँ पर अभी थोड़ी थोड़ी सी खाद छिड़की है माली ने और पानी दिया है ताकि अच्छा हो जाए ज़रा <laughs> घास वास और अच्छी हो जाए। कीनू मेरे लगे हुए हैं, आपको मैं दिखाती हूँ अनकरीब से, तोड़े नहीं हैं मैंने। कहता है कि ज़्यादा इनको पानी ना दें, ये जो टिके हुए हैं ना ये गिर जाएंगे। मैंने कहा ठीक है जी, आप ना दें पानी। और ये टिके हुए हैं, <laughs> ये देखिए बड़ा मोटा ताज़ा कीनू है। और पीछे जो है ना वो लीमू भी बाहर दे रहे हैं। बाकी फूल शूल अभी नहीं है, फूलों का मौसम जो है अभी ज़रा रुका हुआ है यहाँ पर। थोड़े थोड़े से हैं, पुराने पुराने से नज़र आ रहे हैं। इंशाअल्लाह बहार आएगी, इंशाअल्लाह ये बीमारियाँ भी ख़त्म होंगी और इंशाअल्लाह हम जो है ना वापस सब ठीक हो जाएंगे। लेकिन ख़याल रखिए बुज़ुर्गों का भी और अपना भी, ज़रा सा भी कोई मसला होता है ना तो फिर ज़रा ख़याल कर लीजिए। <laughs> अभी मैंने एक अमरूद भी यहाँ से तोड़ के खाया, बड़ा ही ज़बरदस्त सा, मज़ेदार सा। हम्म, बाकी कुछ छोटे छोटे लगे हैं, एक आध बहुत ही ऊपर है, वहाँ मेरा हाथ ही नहीं पहुँचता, ना डंडा पहुँचता है। तो मैंने कहा चलें जी ठीक है, हम नहीं खाते। और बस ये है कि अंडे खाएं, अंडे अच्छे हैं, सूप में डालें। <laughs> लोग तो मैंने देखा है चावल बनाते हैं ना, तो चावल के ऊपर भी फ्राई अंडा और उबला हुआ अंडा, तो दो ही अंडे रह गए थे, तो वो मैंने बॉयल करके ना Abbu को साथ भिजवा दिए अस्पताल के, चलो वहाँ पर आ, कोई भूख लगे तो अंडा खा ले इंसान। तो फिर अंडा नहीं था तो फिर हमने इसको कहा कि ले आए अंडे। अंडों से ही जो है ना रौनक है <laughs> ज़िंदगी में। एक चाय से वाह वाह वाह, क्या ज़बरदस्त चीज़ होती है चाय, है ना। हम्म, तो बस ये है आज की कहानी। और आसमान साफ़ है, अभी कुछ दिनों पहले हल्की फुल्की बारिश हुई थी, कहा जाता है कि वो नकली बारिश की गई थी, कोशिश की गई थी, अल्लाह जाने क्या था, लेकिन ये है कि कुछ ना कुछ वाकई उससे ये स्मॉग हट गई है और कुछ आसमान साफ साफ लग रहा है। लेकिन कब तक? <laughs> नकली और असली का फ़र्क तो फिर होता है ना। जो अल्लाह के काम है वो तो अल्लाह के ही काम है। इंसान जो है वो कोशिश करता रहे, चलो ठीक है, इंसान की भी कोशिशें बाराबर हो सकती हैं। तो बहरहाल ये आज का समा है और मुझे वो बुलबुल नज़र नहीं आई, अलबत्ता चलो बुलबुल ने मेरी वीडियो बना दी, नहीं तो मैं यहाँ पर ऐसे ही बैठी हुई थी। मैंने सोचा कि चलो दो बातें कर ही लेते हैं। आवाज़ अलबत्ता आ रही है ना, ये देखिए बुलबुल की है ना, कू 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 कू, हम्म, कि पता नहीं किस चीज़ की है। मिलते जुलते ही लगते हैं सारे, फाख्ता, बुलबुल, मैना। हम्म, अलबत्ता ऊपर ये कोई कौवे चील उड़ रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं। कितना मज़ा आ रहा होगा ना, आसमान में उड़ रहे हैं। हम्म, चले जी, खुश रहिए। तो बस ये आज की बात थी। अब ये हम अंडे जो है ना इनको धो के रखते हैं। मैं हमेशा धो के खुश करके साफ़ करके फिर फ्रिज में रखती हूँ। पता नहीं कौन कौन से जरासीम इनको लगे होंगे। और खाने का टाइम हो गया है और उधर से बहन की तरफ से खाना भेजा गया है, Abbu को उधर दे देंगे खाना और मैं जो हूँ तो यहीं खा लूँगी। मैंने बनाया था लेकिन वो कहती कि कोई तरद्दुद ना करें, आप आराम करें, आप तो ख़ुद बीमार हैं। <laughs> मैंने कहा मैं कोई बीमार नहीं हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। तो ये है आज की कहानी। मैंने कहा आपको भी आज की कहानी सुना दूँ। दुआओं में याद रखिए। आप अक्सर Abbu का पूछते रहते हैं, काफ़ी अरसे से मैंने उनके साथ कोई वीडियो नहीं बनाई क्योंकि थोड़े से डाउन डाउन थे। अल्लाह खैर करे, खैर से वापस आएँ। मुझे तो याद आ गया जब मेरी छोटी बेटी की शादी थी तो इन बहन की बेटे की शादी भी थी, कोई दस पंद्रह दिन वक्फे के साथ हमने रखी थी और अम्मी बहुत बीमार थी और अम्मी वेंटिलेटर पे चली गई थी। और आप सोचें कि शादी थी मेरी बेटी की और अम्मी वेंटिलेटर पे थी, क्या मैंने वो शादी गुजारी वो मुझे ही पता है। अल्लाह रहम करे, खैर से Abbu घर आए। बस ये ज़िंदगी है, ज़िंदगी के साथ <laughs> सब चलता है, सब चलता है। बस अल्लाह ताला का करम होना चाहिए। अल्लाह बेहतर जानता है, हम तो कुछ समझ ही नहीं सकते। अल्लाह ने नेमतें दी हैं, अल्लाह ने नेमतें दी हैं। वो देखिए पीछे एक बुलबुल नज़र आ रही है अलबत्ता मुझे। तो ये ज़िंदगी है और ज़िंदगी को जैसे जैसे है एक एक दिन करके एंजॉय कीजिए। अल्लाह ने कल क्या रखा है हमें नहीं मालूम। आज को अच्छा सा गुजारें, अल्लाह की याद भी करें, अपने प्यारों से मिलें, <laughs> उड़ान भरें जितनी भर सकते हैं। जी हाँ, आज के दिन भर लें, कल का कोई पता नहीं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।